नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel Credence tutorials पे। दोस्तों, आज हम देखेंगे प्रैक्टिस सेट टेन, दसवां पेपर है। इस श्रृंखला में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। आप उसमें हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट कर सकते हैं और प्लेलिस्ट में जाके आर ओ आर ओ उसमें टेस्ट सीरीज चल पेपर चल रहा है, उस पर आप जाके उन पेपर का लाभ उठा सकते हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत का संघीय न्यायालय निम्नलिखित में से किस वर्ष स्थापित किया गया था? जो संघीय न्यायालय है वो किस वर्ष स्थापित किया गया था? चार ऑप्शन है, 1935, 1937, 1946, 1947। तो भारत में संघीय न्यायालय, संघीय न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? बी ऑप्शन सही है, 1937 में। तो ये संघीय न्यायालय की स्थापना कब की गई? 1 अक्टूबर 1937 को। तो 1 अक्टूबर 1937 को संघीय न्यायालय की स्थापना की गई और भारत सरकार अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा, ठीक है। तो संघीय न्यायालय की स्थापना 1 अक्टूबर 1937 को भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा इसकी स्थापना की गई। इसके सर्वप्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? प्रथम मुख्य न्यायाधीश, प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो थे वो sir Maurice Gwyer, sir Maurice Gwyer, ठीक है, सर मॉरिस ग्वेयर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1937 में भारत सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 द्वारा 1 अक्टूबर 1937 को संघीय न्यायालय की स्थापना की गई। इसके मुख्य न्यायाधीश सर मॉरिस ग्वेयर थे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? तो कार्यपालिका कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? चार ऑप्शन देख लेते हैं, Jawaharlal Nehru, doctor S Radhakrishnan, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad. तो उपसभापति जो एंट्रीम गवर्नमेंट थी अंतरिम सरकार, उसके उपसभापति कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, और जो इसका पदेन सभापति था, पदेन सभापति जो अंतरिम गवर्नमेंट का था वो वायसराय होता था। तो उपसभापति जो हमारे थे जवाहरलाल नेहरू थे, और पदेन सभापति जो एक्स ऑफिशियो बोलते हैं, एक्स ऑफिशियो, वो थे वायसराय। 24 अगस्त 1946 को अंतरिम सरकार द्वारा यह घोषणा की गई इस उद्देश्य के साथ कि अंतरिम सरकार सितंबर 1946 में अपना कार्यभार संभाल लेगी। ठीक है, तो 24 अगस्त 1946 को अंतरिम सरकार की घोषणा इस प्रकार की गई थी। ठीक, इस दिन अंतरिम गवर्नमेंट का डिसीजन लिया गया था इस दिन। अब वो किस दिन फॉर्म हो जाएगी? 2 सितंबर 1946 को सरकार बना लेंगे। ठीक है, तो 24 अगस्त 1946 को यह घोषणा इस उद्देश्य के साथ की गई कि अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946 को अपना कार्यभार संभाल लेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान सभा द्वारा स्थापित मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? Pandit Nehru, Sardar Patel, B N Rao, doctor Ambedkar. तो मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों की सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार पटेल। तो सरदार पटेल संविधान सभा द्वारा गठित मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे, जबकि सलाहकार समिति की उप समितियां जैसे कुछ समितियां और थीं, जैसे मूल अधिकार उप समिति, मूल अधिकार उप समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे? जेबी कृपलानी। मूल अधिकार की उप समिति थे, उसके अध्यक्ष थे जेबी कृपलानी। अल्पसंख्यक उप समिति जो थी, अल्पसंख्यक उप समिति थी, उसके अध्यक्ष S C Mukherjee, H C Mukherjee.
तो यहाँ पे देखिए, संविधान सभा द्वारा निर्मित जो मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष सरदार पटेल थे और इसी की जो उप समितियाँ थी, इनके अध्यक्ष जे बी कृपलानी तथा अल्पसंख्यक उप, उप समिति उसके अध्यक्ष एच सी मुखर्जी। ठीक है, यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य के मुख्यमंत्री मतदान करने के पात्र नहीं होगा यदि वह स्वयं प्रत्याशी है, उसे राज्य विधान मंडल के निचले सदन में अथवा बहुमत सिद्ध करना शेष हो, वह राज्य विधानमंडल के उच्च सदन का सदस्य हो, वह राज्य विधानमंडल के निम्न सदन का सदस्य हो। तो मुख्यमंत्री जो भी है वो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के निर्वाचन में अपना मतदान नहीं दे सकता यदि इन चार में से कोई एक कंडीशन जो है उससे फुलफिल करता हो। तो यहाँ पे देखिए, अगर वो, अगर जैसे विधान पार्लियामेंट, जैसे पार्लियामेंट है, इसकी दो बॉडी होती है, लोकसभा और राज्यसभा। ये दोनों सदन, ये उच्च जो राज्यसभा होती है वो अपर हाउस बोला जाता है इसे, और इसे लोअर हाउस। इसी प्रकार स्टेट के लिए, ये तो हो गया सेंट्रल के लिए, स्टेट के लिए विधानसभा और विधान परिषद। स्टेट गवर्नमेंट जो फॉर्म होगी जिस स्टेट में, कुछ स्टेट्स में ही ये विधानसभा और विधान परिषद दोनों हाउस हैं, बाकी हर जगह विधानसभा ही है। तो विधान परिषद के जो भी अगर सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में अपना मतदान नहीं कर सकते, तो वह राज्य विधानमंडल के उच्च सदन का सदस्य हो। तो अगर मुख्यमंत्री उच्च सदन का अगर सदस्य है, जैसे मान लिया अगर यूपी की बात कर लेते हैं, यूपी में अगर सीएम योगी योगी जी अगर लो अपर हाउस उच्च सदन जो यहाँ पे विधान परिषद है इसके अगर मेंबर होते तो यहाँ पे राष्ट्रपति के चुनाव में अपना मतदान नहीं कर सकते।
ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करें और कूट के प्रयोग में सही उत्तर का चयन करें। सूची वन संस्थान है और किस अनुच्छेद के तहत आते हैं उसको देख लेते हैं। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जिसे कैग बोलते हैं, controller and auditor general. Option one है अनुच्छेद 315, वित्त आयोग अनुच्छेद 280, प्रशासनिक प्राधिकरण एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, संघ लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 323 ए। अब इनमें कौन सा कूट सही है? तो कैग जो है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आर्टिकल 148 के तहत आता है। वित्त आयोग, वित्त आयोग सही है आपका आर्टिकल 280। संघ लोक सेवा आयोग आर्टिकल 315, प्रशासनिक अधिकरण आर्टिकल three twenty three clause A. तो यहाँ पे देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। ए का थर्ड, ए का थर्ड दोनों में है, बी का सेकंड, बी का सेकंड और डी का फर्स्ट, डी का फर्स्ट। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलेना टैंक रोधी मिसाइल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हेलेना तीसरी पीढ़ी की दागो और भूल जाओ श्रेणी की टैंक रोधी मिसाइल प्रणाली है। तो दागो और भूल जाओ, fire and forget missile, fire and forget. इस मिसाइल को ए एल एच रुद्र तथा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर पर तैनात किया जा रहा है। इस मिसाइल का मारक क्षमता सात किलोमीटर, सेवन किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है। इतनी दूर का ये टारगेट कर सकती है। नीचे दिए गए कूट का सही, कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे हेलेना जो है third generation, third generation fire and forget missile है, जो टैंक रोधी मिसाइल है। इस मिसाइल को एल एच रुद्र तथा लाइट कम्बैट हेलीकॉप्टर पर तैनात किया जा रहा है, किया जा सकता है। इस मिसाइल की मारक क्षमता सेवन किलोमीटर। तो यहाँ पे तीनों कथन सही है, तो यहाँ पे वन, टू और थ्री।
और जो हेलिना है, इस मिसाइल को डीआरडीओ ने बनाया है। डीआरडीओ, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, defence organisation, defence and research organisation. ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है, अधिकार नहीं देता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति का, राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का, रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर होने का, देश के किसी भाग में आपातकाल लागू होने का। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से देखिए कौन सा सही है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्त करता है राष्ट्रपति, रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर होता है, supreme commander of all forces, supreme commander of all forces, तीनों सेनाओं का सब सर्वोच्च कमांडर होता है। देश के किसी भाग में, किसी भाग में आपातकाल लागू करने का ये भी कर सकता है। तो राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति नहीं करता है, वो कौन करता है? राज्य का राज्यपाल करता है। आर्टिकल 164 क्लास 1 के अनुसार राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार राज्यों के राज्यपाल को होता है। तो आर्टिकल 164 क्लास 1 कहता है कि राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार राज, राज्य के राज्यपाल का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्श दाता होता है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सचिव विधि मंत्रालय, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो भारत का मुख्य विधि परामर्श कर, परामर्शदाता कौन सा होता है? Attorney general of, attorney general of India. Article 76, ठीक, अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत का एक महान्यायवादी होगा, भारत का एक महान्यायवादी होगा, भारत सरकार का वकील कहा जाता है, जिसे भारत सरकार का वकील कहा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति एक संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत अनुच्छेद 75 क्लॉज 3 के अनुसार, अनुच्छेद 74 क्लॉज 3 के अनुसार उपरोक्त में से कौन सा कथन या कौन से कथन सत्य है? फर्स्ट ऑप्शन है one and two, second option है one three and four, third option है यहाँ पे बी ऑप्शन, ये बी हो गया, यहाँ पे उल्टा हो गया। थर्ड ऑप्शन है one three and four, second option है one two and three, last option है one two three and four. तो यहाँ पर मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति एक संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत अनुच्छेद 75 क्लॉज 3 में ये लिखा हुआ है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है एक संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत। तो यहाँ पे जो फोर पॉइंट है ये गलत है, ये संविधान में नहीं है। 75 क्लॉज 3 के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, वन टू और थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा जाते हैं? वर्ष में एक बार, वर्ष में दो बार, वर्ष में तीन बार, वर्ष में चार बार। तो लोकसभा के दो सत्र बुलाए जाते हैं, कम से कम दो सत्र बुलाए जाते हैं, और एक सत्र और दूसरे सत्र के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। तो आर्टिकल 85 क्लॉज 1 क्या कहता है? अनुच्छेद 85 क्लॉज 1 कहता है कि लोकसभा में एक सत्र का अंतिम बैठक, जैसे फर्स्ट सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की इसकी अंतिम बैठक, आगामी सत्र की प्रथम बैठक, इनके मध्य छह माह से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। ठीक है, छह माह से पहले ही आपको बैठक बुलानी चाहिए।
तो इस प्रकार एक एक साल में दो बार सत्र बुलाए जा सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है? लिली थॉमस बनाम भारत संघ, नंदनी सुंदर बनाम छत्तीसगढ़ राज्य, नमित शर्मा बनाम भारत संघ, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार नमित शर्मा नमित शर्मा बनाम भारत संघ जो है वो सूचना के अधिकार से संबंधित है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राज्यसभा के सदस्यों को संबद्ध नहीं किया गया है। पब्लिक अकाउंट कमेटी में, एस्टीमेट कमेटी में, सार्वजनिक उद्यम कमेटी में। कूट से उत्तर का चयन कीजिए। One and two, three, two M one and three. तो जो एस्टीमेट कमेटी है इसे प्राकलन कमेटी भी कहते हैं, प्राकलन समिति भी कहते हैं। इसमें राज्यसभा के सदस्यों का कोई संबंध नहीं होता है। राज्यसभा के सदस्यों का कोई संबंध नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के सदस्य होंगे एस्टीमेट कमेटी में। तो यहाँ पे सी ऑप्शन है। बाकी पब्लिक अकाउंट कमेटी और सार्वजनिक सार्वजनिक उद्यम कमेटी में लोकसभा और राज्यसभा दोनों मेंबर होते हैं। ठीक है, पब्लिक अकाउंट कमेटी में पंद्रह सदस्य जो होते हैं लोकसभा के होते हैं और सात सदस्य, इसमें बाईस सदस्य होते हैं, सात सदस्य राज्यसभा के होते हैं। ठीक है, और एस्टीमेट कमेटी में तीस सदस्य होते हैं और सारे सदस्य लोकसभा से आते हैं। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सही है। एस्टीमेट कमेटी में राज्यसभा का कोई संबंध नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रदीप्त वृत्त किसे कहते हैं? ग्लोब पर वह वृत्त जो पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध को विभाजित करता है। ग्लोब पर वह वृत्त जिसके द्वारा किसी, किसी स्थान की सही स्थिति ज्ञात की जाती है। ग्लोब पर वह वृत्त जिसके द्वारा दिन रात का विभाजन किया जाता है। ग्लोब पर वह वृत्त जो उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध को विभाजित करते, करती है। तो प्रदीप्त वृत्त किसे कहते हैं? तो यहाँ पे ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी के समीप पाई जाने वाली वायुमंडलीय परत को क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। तो पृथ्वी पर सबसे समीप जो पाई जाती है लेयर वो है ट्रोपोस्फीयर। ये अर्थ है, तो पोल जो पोल है इन पे हाइट कम होती है और यहाँ पे हाइट बढ़ जाती है ट्रोपोस्फीयर की। तो ये हाइट छः से आठ किलोमीटर होती है और यहाँ से बारह किलोमीटर तक, बारह से अठारह किलोमीटर तक होती है ट्रोपोस्फीयर की हाइट। तो ट्रोपोस्फीयर की सबसे समीप जो, जो है परत है वो ट्रोपोस्फीयर है। वायुदाब सबसे कम होता है शीत ऋतु में, वसंत ऋतु में, शरद ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में। तो वायुदाब सबसे कम कहाँ होगा, कब होगा? जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा। तो टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो वायुदाब कम होगा, टेम्परेचर कम है तो वायुदाब ज़्यादा होगा। तो हाइट बढ़ने पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो बढ़ता है। तो ग्रीष्म ऋतु में, ग्रीष्म काल में वायुदाब सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघनन होने का, होने की आवश्यक, आवश्यक दशा है। संघनन होने की आवश्यक दशा है ताप में वृद्धि, आर्द्रता में नमी, ताप में कमी होना। तो यहाँ पे ए और बी दोनों, तो कौन सा ऑप्शन सही है वो देख लेते हैं। संघनन के लिए, संघनन के लिए ताप में कमी होना आवश्यक होता है। ठीक है, जो जलवाष्प होती है, जलवाष्प होती है उसका जल में परिवर्तन संघनन कहलाता है। ठीक है, जो वाटर वेपर है, वाटर वेपर है इसका ड्यू पॉइंट में कन्वर्ट होना, इसे संघनन कहा जाता है। ठीक है, तो ये जल वाष्प जो है वो बर्फ में कन्वर्ट हो जाती है, इसे संघनन कहते हैं। तो ताप में कमी होगी तभी वो ड्यू पॉइंट से अपना वाटर वेपर से इसमें संघनित हो पाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाद्वीपों में सर्वाधिक वाष्पीकरण होता है। 10 डिग्री उत्तरी से 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश 20 डिग्री उत्तर से 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश 20 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश। तो यहाँ पे इक्वेटर से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश 10 डिग्री, इन दोनों के मध्य सर्वाधिक वाष्पीकरण होता है। ठीक है, तो वाष्पीकरण क्या होता है? जल जो होता है उसका वाष्प में परिवर्तित हो जाना, उसे वाष्पीकरण कहते हैं। तो 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ के मध्य वाष्पीकरण सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है? मध्य चिली में, केपटाउन में, एडिलेड, पेम्पास। तो यहाँ पे भूमध्य सागरीय जलवायु वह जलवायु है जो भूमध्य सागर के समीपवर्ती भागों में पाई जाती है। तो भूमध्य सागरीय जलवायु मेडिटेरेनियन सी के मध्य, मेडिटेरेनियन सी के आसपास जो भी क्षेत्र पाए जाते हैं उसमें भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। तो भूमध्य सागर के अलावा कैलिफोर्निया तटवर्ती क्षेत्र, पश्चिमी दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया को एडिलेड कहा जाता है, तो ये साउथ ऑस्ट्रेलिया वाला क्षेत्र। तो यहाँ पे जो पेम्पास है, पेम्पास क्षेत्र ये अर्जेंटीना में पाया जाता है। तो अर्जेंटीना के पेम्पास वाले क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु प्रचलित नहीं है। बाकी हर जगह मध्य चिली में, केपटाउन में और एडिलेड साउथ ऑस्ट्रेलिया में भी भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। 90 ईस्ट रिज, 90 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, अंध महासागर में और आर्कटिक। तो 90, 90 ईस्ट रिज क्या है? एक रिज, रिज समझते हैं आप क्या होता है? जो समुद्र के अंदर जो भी पहाड़ी नुमा क्षेत्र पाया जाता है, जैसे ये समुद्र है, इसके अंदर नीचे एक टाइप का पहाड़ी क्षेत्र पाया जाता है, उसे रिज कहा जाता है। तो 90 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है वो देख लेते हैं। 90 ईस्ट रिज एक जलमग्न ज्वालामुखी कटक है, ठीक है, ये एक प्रकार का जलमग्न, जल के अंदर ज्वालामुखी घटक है, जो कि हिंद महासागर में पाया जाता है। हिंद महासागर में इसकी स्थिति पाई गई है। इसकी लंबाई कितनी है? पाँच हजार किलोमीटर, फाइव थाउजेंड किलोमीटर ये है। और औसत चौड़ाई इसकी कितनी है? ये 200 किलोमीटर। दक्कन ट्रैप के संबंध में कौन सा असत्य है? इसकी रचना दरारी उद्भेदन से हुई है। इसकी रचना दरारी एवं केंद्रीय उद्भेदन से हुई है। दक्कन ट्रैप की उत्पत्ति क्रिटेशियस काल में के अंतिम चरण में हुआ था। इसकी रचना मुख्यतः बसाल्ट से हुई है। तो यहाँ पे दक्कन ट्रैप के मामले में कौन सा असत्य है वो देखना है। तो यह दरारी और केंद्रीय उद्भेदन से प्राप्त हुई है, ये भी सही है। दक्कन ट्रैप की क्रिटेशियस काल में हुई है इसकी उत्पत्ति, ये भी सही है। यह एक प्रकार की बसाल्ट से मुख्यतः निर्मित है। तो दक्कन ट्रैप से ए ऑप्शन जो है वो गलत है। चलिए यहाँ पे आज समाप्त करते हैं क्लास को। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, क्वेश्चन भी अच्छे लगे होंगे और क्वेश्चन का जो लेवल है वो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूपी पीसीएस हुआ और आर ओ आर ओ, इन सभी एग्जाम्स के लिए और आने वाले अग्रिम एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। आप ऐसे हमारे साथ बने रहिए। अच्छे से अच्छे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।